हेलो फ्रेंड्स वेलकम तूदा चैनल तेजस गियर आज का वीडियो होने वाला है दिक्षा के कुछ एसोसरीस पे आप में से बहुतों को पता है कि मैं अपना RX 135 रिश्टोर कर रहा हूं तो RX का जो पार्चन एसोसरीस है वो ओरिजिनल में हर टाइम अभी आजकाल एवेलेब करती है तो आज मैं आपको दिक्षा के कुछ एसोसरीस दिखाऊंगा और एक इंपॉर्टेंट बात कुछ डीटेल में अगर जी जानना हो तो आप मुझसे इंस्टाग्राम में पूछिए या फिर मेरे फेस्बूक पेज पे पूछिए तो चलिए वीडियो शुरू कर लेत रहते हैं कि दूस्तों ये है कुछ दिख्षा के एसुयद सेरिस जो कि मैंने अपने आत्रइक्सrecht के लिए मंघ्वाया है As you know all कि मैं अपना RX 135 restore कर रहा हूँ तो उसके लिए मुझे side panel चाहिए था तो ये है side panel और ये मैंने colorless मंगवाया है without color वाला ताकि मैं अपने गाड़ी के color के मताबिक color कर सकूँ क्योंकि tank का color और side panel का color मैं नहीं चाहता कि अलग-अलग हो जाए अब जबकि मैं local में color करवा रहा हूँ तो मैं चाहता हूँ कि दोनों का color बराबर दिखे अब color वाला मंगवा लूँगा और by chance अगर दी tank का color थोड़ा सा 19-20 भी हो गया तो दिखने में वो खराब दिखेगा तो इसलिए मैं without color वाला side panel मंगवाया हूँ और यह है RX-135 का जो handle का जो cap आता है यह है handle का यह भी दिख्षा कंपनी का ही है और यह है दिख्षा कंपनी का rear brake pedal तो चलिए मैं अब आप लोगों को यह खोल के दिखाता हूँ सबसे पहले मैं आप लोगों को side panel दिखाता हूँ देखे इसका quality कैसा है यह देखिए यह है side panel यह off white color में है और यह है आपका right side का सबसे पहले आप इसका एक view ले लिए फिर मैं आप लोगों को detail में बताता हूँ यह देखिए quality देखिए बहुत ही बनिया quality का plastic material से बना हुआ है और finishing इसका काफी अच्छा है वीडियो में कुछ खास पता नहीं चल रहा होगा लेकिन मुझे समझ में आ रहा है क्योंकि मैं देख के बता पा रहा हूँ कि quality actually इसका बहुत ही अच्छा है अब इसके उपर paint होगा paint होने के बाद sticker लगाया जाएगा उसके बाद clear coat मारा जाएगा उसके बाद इस पे 135 का logo लगाया जाएगा यहां पे 135 का logo लगाया जाएगा और एक यहां पे लगता है वो chrome का एक आता है side casing type का तो यहां पे वो casing लगेगा जो chrome का होता है वो भी plastic का होता है और यह छेद दिया गया है नीचे की और nut fit करने के लिए यह actually ऐसे लगेगा ऐसे करके और यह body के उपर तरफ की और यह अटकेगा इसमें कोई nut system नहीं है यह rubber में जाके अटक जाएगा और यह भी तो यह हो गया हमारा right side का side panel अब मैं आपको left side का side panel दिखाता हूँ तो यह है हमारा left side का side panel same to same यहां पे इस छेद में वो chrome का casing आएगा और इस छेद में आपका 135 का logo आएगा और उपर sticker लगेंगे यहां पे half लगेगा और यह जो बड़ा hole आप देख रहे हैं यह टूटी टैंक का जो glass होता है वो glass के लिए gaping दिया गया है ताकि वो glass visible हो तो वो glass visible यहां से होगा तो हमें समझ में आएगा कि कितना टूटी टैंक में है तो बाकी सब छेद आप लोगों को पता ही है मैं पहले वाला मैं बता चुका हूं यह सब same to same उसमें जैसा है same to same इसमें भी है तो यह होगी हा हमारा side panel अब मैं आप लोगों को handle cap दिखाता हूं यह है handle cap यह actually plastic का handle cap है यह देखे इसमें क्या-क्या provide किया गया है मैं आप लोगों को बताता हूं इसमें दो nut दिया गया है और यह एक Yamaha का logo दिया हुआ है तो यह logo यहां पर fit होगी ऐसे करके यह logo यहां पर लगाने के लिए हैं और यह nut यहां पर use करने के लिए हैं तो यह है इसका handle cap यह और भी बहुत सारे quality का आता है तो मुझे actually मिला नहीं तो मैं last में यही वाला ले लिया यह यहां पर Yamaha लिखा वाला भी आता है जो कि plastic का ही होता है और और एक आता है जो metal का होता है वह काफी महंगा है लगबाग 8-900 रुपया उसका प्राइस आता है तो मैं उतना effort नहीं कर पाया इसलिए मैं वह अपने seller को मना कर दिया कि मुझे तब यह normal वाला ही देदो तो उसने मुझे यह भेज दिया यह भी काफी अच्छा है बुरा नहीं है बस वह metal वाला दिखने में थोड़ा अच्छा लगता लेकिन अब जितना पैसा है उतना में ही चलना पड़ेगा खै छोड़िए मैं आप लोगों को अभी brake pedal भी दिखाता हूं यह देखिए यह है हमारा rear brake यह देखिए है इसका quality देखिए है यह joints में extra paint किया गया है ताकि यह rust ना लगे और पूरा का पूरा chrome finish है कहीं पे भी कुछ defect type नहीं देख रहा है मुझे पूरा का पूरा chrome finish है यह देखिए यह उपर भी chrome है यह देखिए और यह joints में extra paint किया गया है ताकि रस्ट ना लगे पूरा का पूरा chrome finish है बिलकुल बहुती बहतरीन quality का chrome किया गया है इसका खराब होने का chances मुझे बहुती कम दिख रहा है तो यह था हमारा दिख्षा का accessories तो यह था हमारा दिख्षा का वीडियो वीडियो कर दो like subscribe and click the notification bell thanks for watching